नमस्कार, आप देख रहे हैं इकोनॉमी का हिसाब किताब और मैं हूं Aunindyo Chakravarty. आप जानते ही होंगे कि दुनिया भर में Coronavirus के चलते क्या हुआ है, कच्चे तेल का दाम बहुत बुरी तरह से गिर गया है। और कच्चे तेल का सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किस में होता है? जी हाँ, पेट्रोल डीजल पर। और इससे क्या हुआ है, दुनिया भर में पेट्रोल और डीजल के दाम बहुत गिर गए हैं। उपभोक्ताओं को फ़ायदा हो रहा है, हाँ खैर Lockdown में कितना फ़ायदा हो रहा है पता नहीं, लेकिन जो एसेंशियल सर्विसेज यानी कि आवश्यक काम करते हैं उनको फ़ायदा हो रहा है। जो कृषि में काम करते हैं, डीजल का इस्तेमाल वहाँ पे होता है, उनको फ़ायदा हो रहा है, सिर्फ एक देश छोड़कर, और वो है भारत। क्यों? भारत में हमें बिल्कुल भी कोई राहत नहीं मिला है पेट्रोल और डीजल के दाम पर। ऐसा क्यों हो रहा है, इसी का पोल खोलेंगे आज और इसी का हिसाब लगाएंगे आज के एपिसोड में। तो सबसे पहले तो हम समझ लेते हैं कि पेट्रोल के दाम तय कैसे किए जाते हैं। देखिए, कच्चा तेल तो सीधा आप गाड़ी में नहीं डाल सकते, आपकी गाड़ी नहीं चलेगी, खराब हो जाएगी। तो पेट्रोल पहले रिफाइनरी में तैयार किया जाता है। कच्चा तेल निर्यात होता है, इंपोर्ट होता है, रिफाइनरी में जाता है, तो पेट्रोल, डीजल, एलपीजी, केरोसिन इत्यादि में उसको बदला जाता है और फिर डीलर को बेचा जाता है। अब आप सोचेंगे कि देखिए, जितनी लागत आती होगी पेट्रोल बनाने का, उस पर थोड़ा सा मुनाफे का मार्जिन डालकर डीलर को दिया जाता होगा। जी नहीं, ऐसे नहीं तय होता है। पेट्रोल का दाम एक तरीके से सरकार तय करती है। एक ट्रेड पैरिटी प्राइस सारे जितने रिफाइनिंग कंपनी है, तेल कंपनी है, उनको मिलता है। यानी जो बाहर से अगर सीधा पेट्रोल इंपोर्ट किया जाता, 80% पेट्रोल का दाम भारत में उसी बेसिस पर तय किया जाता है, उसी रेट पे तय किया जाता है। और सिर्फ इंपोर्ट का नहीं, उस पर लगाया जाता है काल्पनिक कि कितना खर्चा होता जहाज में लाने का, इंश्योरेंस का कितना खर्चा होता, फिर उसको रिफाइनरी तक या डीलर तक लाने का जो फ्रेट का रेट होता है, ये सब, और एक कस्टम्स ड्यूटी डाला जाता है। ये सब काल्पनिक दाम लगाकर पेट्रोल का दाम तय होता है तेल के कंपनियों के लिए। तो आप सोच लीजिए, हम जानते हैं कि भारत में खर्चा कम है, मजदूरी कम दिया जाता है, चीज़ों के जो खरीदे जाते हैं उनके भी दाम कम है। तो शुरू में ही 10-20% लागत ज़्यादा दिया जाता है, यानी कि मुनाफा ज़्यादा मिलता है तेल कंपनियों को। ये डीलर तक पहुंचने से पहले की बात कर रहा हूं। अब आप सोचिए, डीलर तक पहुंचता है, डीलर अपना यानी कि पेट्रोल पंप का मालिक अपना एक उस पर कमीशन डालता है, डालना पड़ेगा, उनका भी खर्चा है, और उसके ऊपर टैक्स बैठता है। अब आप जानते हैं कि पेट्रोल डीजल पर अभी तक जीएसटी लगाया नहीं गया है तो दो तरीके के टैक्स बैठते हैं इस पर, एक्साइज ड्यूटी जो कि केंद्र सरकार डालती है और वैट जो कि हर एक राज्य में अलग अलग होता है, जिसके चलते कभी दिल्ली में अलग है, मुंबई में अलग है, कलकत्ता में अलग है पेट्रोल का रेट। हर जगह पे थोड़ा सा पेट्रोल का रेट अलग होता है क्योंकि वैट अलग होता है उस पर हर राज्य का। अब आप सोचिए कि जीएसटी का हाईएस्ट रेट क्या है, 28%। हाँ, थोड़ा बहुत एक्साइज एक्स्ट्रा सेस वगैरह डाला जाता है सिगरेट वगैरह पे, लेकिन स्लैब सबसे ऊंचा है 28%। अब अगर 28% रेट से टैक्स जीएसटी पेट्रोल डीजल पर डाला जाए तो क्या दाम होगा? आज के डेट पर पेट्रोल का रिफाइनरी गेट प्राइस, यानी कि रिफाइनरी से डीलर तक पहुंचने वाला जो दाम है वो दाम लगभग 18 रुपए है। डीलर कितना लेता है? डीलर लेता है लगभग साढ़े तीन रुपए। तो अगर कोई भी टैक्स ना होता, कोई भी टैक्स ना होता तो हम लोगों को पेट्रोल इस वक्त साढ़े इक्कीस रुपए में मिलता प्रति लीटर। लेकिन हाँ, टैक्स तो बैठना चाहिए। और अगर हम सोच लें कि 28% टैक्स जीएसटी का लग जाए तो कितना देना पड़ता हम लोगों को? साढ़े सत्ताईस रुपए। फिर से बता रहा हूं मैं, साढ़े सत्ताईस रुपए के आसपास देना पड़ता हम लोगों को एक लीटर पेट्रोल अगर 28% जीएसटी सरकार लेती तो। लेकिन हम देख कितना रहे हैं, एक बार देख लेते हैं। ये 6 मई का डेटा है, इसको थोड़ा डिटेल में देख लेते हैं। तो 6 मई का डेटा हमें कहता है कि हम लगभग इकहत्तर रुपए दे रहे हैं, दिल्ली में इकहत्तर रुपए से थोड़ा ज्यादा दे रहे हैं प्रति लीटर पेट्रोल पर, यानी उस पर टैक्स कितना है? लगभग 50 रुपए। केंद्र सरकार और राज्य सरकार दोनों मिलाकर लगभग 50 रुपए टैक्स हमसे वसूल रही है एक लीटर पेट्रोल पर इस वक्त, यानी टैक्स का रेट हुआ 175%। जीएसटी के हाईएस्ट रेट का 6 गुना रेट लगाया जा रहा है। आप 40% लगा लेते टैक्स तो भी आज हम 30-32 रुपए देते एक लीटर पेट्रोल पर, उसके जगह आज भी हम इकहत्तर रुपए दे रहे हैं दिल्ली में। क्यों? क्योंकि सरकार 175% टैक्स उस पर बिठाकर ले रही है। अब डीजल का देख लेते हैं। रिफाइनरी डीलर से लेता है लगभग 19 रुपए प्रति लीटर, इसमें रिफाइनरी का खर्चा है और साथ में थोड़ा सा फ्रेट है डीलर तक डीजल पहुंचाने का। इस पर टैक्स कितना है? 48 रुपए टैक्स है। 48 रुपए टैक्स, जहां पर डीलर को मिल रहा है सिर्फ 19 रुपए प्रति लीटर डीजल, यानी कि टैक्स का रेट हुआ एक सौ छप्पन प्रतिशत। एक सौ छप्पन प्रतिशत है डीजल पर टैक्स का रेट और 175 प्रतिशत है पेट्रोल पर टैक्स का रेट। दोनों पर अगर 28 प्रतिशत जीएसटी लगता तो हमको 27-28 रुपए में डीजल और पेट्रोल मिलता है इस वक्त। याद रखिए, इस वक्त डीजल और पेट्रोल हम और आप नहीं यूज कर रहे हैं। हो सकता है आपको ये आवश्यक, जिसको एसेंशियल सर्विस कहते हैं, उसमें काम करते हैं तो ज़रूर आपका भी खर्चा हो रहा होगा। सारा खर्चा एसेंशियल सर्विसेज में जा रहा है या कृषि में जा रहा है। पेट्रोल का जो खर्चा है वो डॉक्टर, नर्स या बाकी जो डिलीवरी करते हैं, सब्जी वाले, ट्रक से जो सामान आता है उसमें डीजल का खर्चा है, कृषि में डीजल का खर्चा है। किसान अगर मंडी तक अपना सामान पहुंचा रहे हैं या ट्रैक्टर चला रहे हैं या कहीं कहीं पे पंप चला रहे हैं तो डीजल का खर्चा उनके लिए है। इस वक्त जब किसानों को उचित दाम नहीं मिल रहा अपने फसल के लिए, सरकार को क्या करना चाहिए था? अगर दुनिया भर में डीजल का दाम घट रहा है तो आम नागरिक तक भी वही पहुंचना चाहिए था, किसान तक भी वही पहुंचना चाहिए था, पेट्रोल का दाम भी वैसा ही होना चाहिए था आवश्यक कामों के लिए जो खर्चा हो रहा है उस पर। लेकिन उसके जगह सरकार क्या कर रही है, अपनी टैक्स की वसूली बढ़ा रही है। आप कह सकते हैं कि भैया Lockdown से पहले भी तो इतना ही था, पेट्रोल के दुनिया भर में दाम गिरने से पहले भी तो हम इतना ही देते थे, तो हमें क्या फ़र्क पड़ रहा है? सरकार थोड़ा सा टैक्स ज़्यादा वसूल रही है तो हमें तो कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है, सरकार ले ले तो क्या फ़र्क पड़ रहा है आपको? देखिए, याद रखिए, ये ऐसा वक्त है जब पूरी इकॉनमी ठप पड़ी हुई है। ऐसा वक्त है जहाँ पर बहुत सारे छोटे कारखाने बंद है, बहुत सारे छोटे बिजनेस जितने हैं उनका खर्चा बहुत ज़्यादा हो रहा है, लेकिन उनकी कोई भी आमदनी नहीं है। बहुत सारे लोगों की नौकरी गई है, काम चला गया है, बहुत सारे मिडिल क्लास के लोगों के नौकरी गई है, उनका सैलरी कट हुआ है या उनको ज़बरदस्ती अनपेड लीव पर भेजा गया है। ऐसे में अगर पेट्रोल डीजल के दाम कम हो जाते तो सबको राहत मिलती। हाँ, ये ज़रूर है कि सरकार का खर्चा बढ़ेगा, ये Coronavirus से जूझने के लिए सरकार का खर्चा बढ़ेगा, इकोनॉमी को वापस पटरी पर लाने के लिए सरकार का खर्चा बढ़ेगा, और इसलिए आप कह सकते हैं कि टैक्स भी ज़्यादा वसूलना पड़ेगा। लेकिन इसकी ज़रूरत नहीं थी। पेट्रोल डीजल पर आराम से आम नागरिक को राहत मिल सकती थी, सरकार राजकोषीय घाटा जो है उसको बढ़ा सकती थी, जैसे कि दुनिया भर के सरकार कर रहे हैं इस वक्त, सिर्फ मोदी सरकार नहीं कर रही है। तो एक चीज आप याद कीजिएगा कि कॉरपोरेट का जब टैक्स काटना होता है तो तुरंत मोदी सरकार सामने आ जाती है, लेकिन आम नागरिक के लिए टैक्स की छूट न देकर टैक्स वसूली करती है, ज्यादा बढ़ाती है। ये समझिए और दूसरों को भी ये वीडियो जरूर दिखाइए, और अगर उन्होंने वीडियो नहीं देखा है या टाइम नहीं है तो ये बात उन तक जरूर पहुंचाइए।